बड़ी खबर मिल रही है जा सल्मान खान धमकी प्रकरण में एक और आरोपी की गिरफतारी हुई है मॉंबई पुलिस ने आरोपी को बूंदी के हिंडॉली से पकड़ा है और गिरफतार आरोपी लोरेंस गैंग से प्रभावित बताया जा रहा है तो वहाई पकड़े गए आरोपी का नाम बनवारी लाल गुर्जर बताया जा रहा है इंडॉली थाना शेत्र के बोर्दा गाहों से इस आरोपी को गिरफतार किया गया है लौरेंस विश्णोई गैंग से इस आरोपी प्रभावित बताया जा रहा है तो सल्मान खान धमकी प्रकरण और इस पूरे बावले में एक और आरोपी को गिरफतार किया गया है ख़बर पर और अधिक जानकारी के लिए हमारे से जोगी रामफुल महरा हमारे साथ जुड़ चुके हैं उनका रुख करेंगे रामफुल सल्मान खान को धमकी प्रकरण में एक और आरोपी की गिरफतारी हुई है बनवारी इस आरोपी का नाम बताया जा रहा है और क्या जानकारी निकल कर सामने आई है कि इसकी गिरफतारी बुंदी जिले से हुई है लेकिन हमारे सुत्रों का जो जानकार और बेहद आहम सुत्र उनका कहना है कि यहां से उस तारोपी की गिरफतारी हुई है रामपूल आपसे ये भी जाना चाहेंगे जो आरोपी जिसके गिरफ़तारी के संभावना आ रही है जो सूचना आ रही है क्या ये हिस्ट्री शीटर है इसके खलाफ क्या और भी मुकत में दर्श है ठेके रामपूल शुक्री आपका जानकारी साचा करने के लिए तो मुंबई पुलिस ने आरोपी को ग्रफ़तार किया है आरोपी लॉरेंस गैंग से प्रभावित बताया जा रहा है बूंदी का ये आरोपी है जिसका नाम बनवारी लाल गुर्जर फिलाल बताया जा रहा है लेकिन सूत्रों के हवाले से ये बड़ी जानकारी जो है वो सामने आ रही है बनवारी लाल गूर्जर और कहा ये भी जारा है कि लौरंस विश्णोई गैंक का ये गुर्गा भी है और उनके जो भी आइडियास है उन्हें आगे से आगे पहुंचायता है उनके पोस्ट लाइक करता है साथ ही जो भी उनके पोस्ट लौरंस विश्णोई के होते हैं उन्हें फॉवर्ड भी करता है तो अब पूरे घटा क्रम में इसकी क्या भूमिका रही है सल्वान खान की घर के बाहर जो सरीके से फारिंग की गई उसमें क्या इसकी भूमिका रही है इसको लेकर फिलाल जाज की जा रही